देखने में काफ़ी टेम्पटिंग लग रहा है। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए, मसाले की कितनी अच्छी कोटिंग हो गई है हमारे अचार के ऊपर। और ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में उतना ही टेस्टी है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिए हैं चार मीडियम साइज़ के गलगल, जिसे हिल लेमन भी बोलते हैं। इसका अचार खाने में खट्टा चटपटा और काफ़ी टेस्टी लगता है। इन, इसका जो छिलका होता है वो काफ़ी मोटा होता है और जो अंदर गूदा होता है वो काफ़ी कम होता है। मैं आपको काट के दिखाती हूँ। सबसे पहले हमने धो के अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है, इनको सुखा लिया है। ऐसे लंबे से कट करेंगे, ऊपर वाला पोर्शन काट देंगे हम। ये देखिए, जो छिलके वाला पोर्शन है वो काफ़ी ज़्यादा मोटा है। ये पहले ऊपर का पार्ट हम काट के हटा लेंगे और ऐसे लंबा लंबा काट के छोटे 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 पीसेस में कट कर लेंगे। इसके जो सीड्स हैं वो सारे के सारे रिमूव कर लीजिए। ये देखिए, हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है गलगल को। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। इसके लिए मैंने सबसे पहले एक बड़ा चम्मच जीरा लिया है, एक बड़ा चम्मच सौंफ लिया है, एक बड़ा चम्मच मेथी दाना लिया है और एक छोटा चम्मच अजवाइन लिया है। इनको हल्का सा रोस्ट करेंगे ताकि इनका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए और अचार जो है काफ़ी लंबे टाइम तक चल सके। ऐसा करने से अचार की शेल्फ लाइफ काफ़ी बढ़ती है और वह जल्दी ख़राब नहीं होता और सालों साल साल आप इन अचार, इस अचार को एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए, अब हमें इसको मसाले को मिक्सर जार में डालकर दरदरा सा पीस लेंगे। अब मैं इसको मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाना है हमने, ओनली दरदरा सा ही पीसना है ताकि अचार में मसाला खाने में टेस्टी लगे। ये देखिए, मैंने दरदरा सा ही पाउडर बनाया है। अब हम अपने गलगल को खुले से बर्तन में डालकर अब इसमें मसालों को मिक्स करेंगे। सबसे पहले हमने जो मसाला कूट के रखा है वो ऐड करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे चार बड़े चम्मच नमक। ये मैंने पिंक सॉल्ट लिया है, आप सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच ऐड किया है मैंने काला नमक।
इसके साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है। और एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का ऐड किया है। और इसके साथ ही एक छोटा चम्मच हल्दी डाली है। अच्छे से मसालों को मिक्स करेंगे। ये देखिए सारे मसालों की कोटिंग अच्छे से हो गई है। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। ये देखिए लग रहे हैं ना कितने टेम्पटिंग, और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। डाइजेशन के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। रेगुलर बेसिस पे भी आप खा सकते हैं इसको, किसी भी चीज़ के साथ, पूरी पराठे के साथ एंजॉय कीजिए, खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। ये देखिए देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है ना, खाने में भी उतना ही टेस्टी है। और इसमें अपने हमने कोई ऑयल नहीं यूज़ किया और कम से कम मसालों में बना के इस अचार को तैयार करेंगे। और ये देखिए, ये मैं आपको एक दिन के बाद का टेक्सचर दिखा रही हूँ, ये पास से दिखाती हूँ। देखिए अचार जो है हल्का सा जो सॉफ्ट हो गया है और खाने के लिए रेडी है। एंजॉय कीजिए।